नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, हाल ही में भारत में चल रही एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन यानी कि I N G O that is Amnesty International, इन्होंने अपने इंडिया के ऑपरेशंस को हॉल्ट कर दिया है because government of India ने यहाँ पर इनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया था। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे एग्जैक्टली क्या कारण रहा amnesty international के बैंक अकाउंट्स को फ्रीज करने का, एंड इसके अलावा ये भी जानेंगे amnesty international बेसिकली इंडिया में क्या क्या काम करती थी। ऑल राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं सो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप जिसको कि आप लोग गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इस ऐप पे हमने एक खास कोर्स लॉन्च किया है जिसके थ्रू आप अपनी पॉलिटी की स्टैटिक नॉलेज को और भी ज़्यादा बेहतर कर सकते हैं। इसमें हमने थाउजेंड एम सी क्यूज़ आपके सामने पेश किए हैं पॉलिटी के सब्जेक्ट के। सो यदि आप UPSC या फिर स्टेट पीसीएस के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इस कोर्स को ज़रूर बाय कीजिएगा। ऑल्सो कुछ स्पेशल ऑफर्स चल रहे हैं जिनको कि आप यहाँ पे अवेल कर सकते हैं। Right, so before we begin कुछ बेसिक्स आपको मालूम होने चाहिए regarding Amnesty International. I have already told you कि ये एक I N G O है, ये एक non profit international non governmental organisation है। इसका मुख्यालय यूनाइटेड किंगडम में लोकेटेड है और ये जुलाई उन्नीस सौ इकसठ में बनाई गई थी। राइट, इसका जो मेन फोकस रहता है ये रहता है ह्यूमन राइट्स के ऊपर, यानी कि मानवीय अधिकारों को लेकर ये काम करती है। दुनिया भर में जहाँ पर भी मानवीय अधिकारों का हनन होता है या फिर उसको लेकर किसी भी तरह का उल्लंघन होता है, सो amnesty international और उसका स्टाफ वहां पर जाकर उसके खिलाफ आवाज़ उठाती है। राइट, यहाँ पर amnesty international फिर से सुर्खियों में इसलिए आई because यहाँ पे इसका जो इंडिया ऑपरेशंस हैं इनको यहाँ पे बंद कर दिया गया है। So as you can see, ये ट्विटर के माध्यम से इन्होंने बताया the continuing crackdown on Amnesty International India over the last two years and the complete freezing of bank accounts is not accidental. This is not the end of Amnesty India's commitment to human rights. We will not be silenced by the attacks of the government. So Amnesty India was forced to halt all human rights work as the government froze our accounts. So इसके थ्रू इन्होंने बताया कि हमारा जो ऑपरेशंस हैं वो फिलहाल के लिए बंद कर दिया है, but at the same time they have also said कि हमारी जो प्रतिबद्धता है मानव अधिकारों को यहाँ पे उठाने की, उनके लिए हम यहाँ पे सरकार के खिलाफ लड़ना बंद नहीं करेंगे। सो, यहाँ पर जब इनको बैन किया गया, सो इस पर्टिकुलर एनजीओ ने सरकार को काफ़ी ज़्यादा कंडेम किया। कुछ कुछ बातें जो इन्होंने कही, सबसे पहले Amnesty International said it has been forced to halt its India operations due to the reprisals from the government. कुछ की जो गवर्नमेंट का प्रतिशोध चल रहा था amnesty international के खिलाफ, उसकी वजह से हमें यहाँ पर मजबूरन अपने इंडिया ऑपरेशंस को होल्ड करना पड़ा है। ठीक ठीक है।
उसके बाद इन्होंने यहाँ पे ये भी कहा है कि the watchdog has also accused the government of indulging in a witch hunt of human rights organisations. They have also condemned the government by saying कि सरकार यहाँ पे मानव अधिकारी संगठनों को लेकर एक शिकार में लगी हुई है, जिसके चलते वो सभी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को यहाँ पे बंद करना चाहती है। ऑल्सो it has said कि जब हमारे बैंक अकाउंट्स यहाँ पे फ्रीज कर दिए गए हैं, it has been forced to lay off staff in the country. So sources के अनुसार लगभग एक सौ पचास लोग थे जो कि amnesty इंडिया में काम कर रहे थे, जिनको तुरंत यहाँ से उनकी नौकरी से निकाला जाएगा। जैसे ही इनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज किया गया, उसके बाद इनके कुछ सीनियर डायरेक्टर्स ने कुछ अपने कमेंट्स भी दिए। सो, पहला कमेंट जो हम आपके सामने दिखा रहे हैं that is said by Rajat Khosla, जो कि ग्रुप के सीनियर डायरेक्टर हैं। हम भारत में एक अभूतपूर्व स्थिति का सामना कर रहे हैं। amnesty international इंडिया को सरकार द्वारा बहुत ही सुनियोजित तरीके से हमले, बदमाशी और उत्पीड़न का सामना करना पड़ रहा है। यानी कि एक सिस्टमैटिक तरीके से यहाँ पर amnesty international को सरकार की तरफ से अटैक्स, बुलिंग और हरासमेंट का सामना करना पड़ रहा है। एट the same time उसके बाद साथ ही में इनके एक और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं अविनाश कुमार, इन्होंने कहा है कि for a movement that has done nothing but raise its voices against injustice, की एक ऐसा आंदोलन जिसने आज तक केवल और केवल अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाई है, ये जो नवीनतम हमला है ये असहमति को रोकने के लिए के समान है। ऑल्सो अगर आप देखें, ये amnesty की ऑफिसेज पर ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि कोई रेड डली है सरकार की। सो, इसके पहले भी अगस्त दो हज़ार सोलह की बात है जब एक सेडिशन का केस लगाया गया था अगेंस्ट the amnesty India, और यहाँ पर बेसिकली एक कॉन्फ्रेंस हुआ था जिसमें ये बताया जा रहा था कि amnesty इंडिया में कुछ एंटी इंडिया स्लोगन्स कहे जा रहे थे, लेकिन बाद में ये बात जब क्लियर सामने आई सो यहाँ पर एक कोर्ट ने इन चार्जेस को इनके ऊपर से ड्रॉप करवा दिया। Then अक्टूबर दो हज़ार अठारह में फिर से एक रेड हुई थी और ये भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी लंबी रेड थी जो कि amnesty के ऑफिसेज पर डली थी। यहाँ पर enforcement directorate के द्वारा ये रेड डाली गई थी। इसके टाइम पर भी इसके अकाउंट्स को एक बार के लिए फ्रीज कर दिया गया था, but Amnesty says it was able to access them after seeking a court's intervention. अब फाइनली आप देख सकते हैं लेट दो हज़ार उन्नीस, यानी कि लगभग नवंबर दो हज़ार उन्नीस के आसपास की बात है, जब amnesty के ऑफिसेज को फिर से रेड किया गया by the C B I based on a case registered by the M H A. So M H A ने केस रजिस्टर किया, सी बी आई को इंक्वायरी सौंप दी और सी बी आई ने यहाँ पर रेड डाली थी। सी बी आई की यहाँ पर जो रेड डली थी उसके आधार पर, वही दो हज़ार उन्नीस वाली रेड के आधार पर फिर से enforcement directorate पिक्चर में आता है, जिन्होंने यहाँ पे एफ I R जो कि सी बी आई ने डाली थी उसके आधार पर एक और केस दर्ज किया और अपनी जांच को भी शुरू किया for the violation of F C R A. लेकिन इनको जब एफ सी आर ए के तहत कोई वायलेशन नहीं मिली है, सो ई डी ने यहाँ पर एक और केस इनके ऊपर डाल दिया है whereby they have invoked the money laundering charges. So जो नया केस इनके खिलाफ लगाया गया है उसके तहत इनको prevention of money laundering act के तहत बुक किया गया है, जिसके चलते इनके ऑपरेशंस को यहाँ पे बैन कर दिया गया है एंड इनके बैंक अकाउंट्स को यहाँ पे फ्रीज कर दिया गया है। नाउ Amnesty का जो रिप्लाई था regarding the F C R A charges, तो उन्होंने कहा है कि for human rights work in India it operates through a distinct model of raising funds domestically, कि हम तो किसी भी तरह का फंड असल में बाहर से लेते ही नहीं हैं। More than four million Indians यानी कि चालीस लाख से भी ज़्यादा भारतीयों ने amnesty international इंडिया को सपोर्ट किया है पिछले आठ सालों में, एंड लगभग one lakh Indians have made financial contributions. These contributions evidently cannot have any relation with the F C R A, ऐसा amnesty international का मानना है। सो, यहाँ पर ये चीज़ तो हो गई है, but we should also be aware कि amnesty असल में इंडिया में काम क्या क्या करती थी। सो, amnesty असल में इंडिया में मेनली पांच एरियाज में लगी हुई थी। One was business rights and human rights, second was individuals at risk. इसमें ये डेथ पेनल्टी को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा वोकल थी, अब इसने अपनी आवाज़ काफ़ी बार उठाई थी regarding the abolition of death penalty in India. Also, it talked about gender-based violence. It also talked about human rights, education and access to justice in Jammu and Kashmir. As I told you, death penalty को लेके इसने काफ़ी बार आवाज़ उठाई है और amnesty international की जो रिपोर्ट्स हैं, इनफैक्ट इसके जो सुझाव हैं, इसको लेकर दुनिया में कई सारे ऐसे देश हैं जिन्होंने डेथ पेनल्टी की प्रथा को ख़त्म कर दिया है। Capital punishment is no longer done in those countries, right? Now, इसका जो सबसे रीसेंट वर्क था, it involved two very important and very exhaustive reports. इसमें इन्होंने एक पहली रिपोर्ट निकाली थी regarding the situation in Jammu and Kashmir और दूसरी रिपोर्ट निकाली थी regarding the riots in north east Delhi, जो कि फेब्रवरी के महीने में हुई थी। सो, यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में जो राइट्स हुई थी उसके चलते इस रिपोर्ट में मेंशन किया गया था कि दिल्ली पुलिस ने यहाँ पे ह्यूमन राइट्स वायलेशन की है during the deadly religious riots. वहीं पर दिल्ली पुलिस ने जवाब में बताया कि जो amnesty की रिपोर्ट है वो लॉपसाइडेड है, बायस्ड है और मलिशियस है, ठीक है। और साथ ही में जो इनकी दूसरी रिपोर्ट थी which had to deal with Jammu and Kashmir, उसमें इन्होंने कहा था कि यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को एन एच आर सी के ऑफिसेज और एन सी डब्ल्यू के ऑफिसेज और इसके साथ छः और कमीशंस के ऑफिसेज हैं जिनको जम्मू कश्मीर में पिछले एक साल से बंद किया हुआ है, उनको रीओपन करने की आवश्यकता है। खैर, ये तो था वो सब काम जो कि amnesty international इंडिया में कर रही है। नाउ सवाल ये आता है कि क्या ये बैन यहाँ पे सही है, क्या ये इनके बैंक अकाउंट्स को फ्रीज करना सही है या गलत है। देखिए, इस सवाल का जवाब बहुत ही मुश्किल है। होता क्या है कि ऐसे केसेस में एक डेलिकेट बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। ऑब्वियसली ये सबको मालूम है कि जो भी एनजीओज होती हैं they are doing a lot of good work. कई सारी एनजीओज अच्छा काम भी कर रही हैं। इनफैक्ट अगर आप देखें, हमारी कैलाश सत्यार्थी जी की एनजीओ है जो कि चाइल्ड राइट्स के लिए काम करती है, who has even won a Nobel Peace Prize. So there are a number of other N G Os जो कि अच्छा काम कर रही हैं। बट अगर आप देखें यहाँ पर जून दो हज़ार चौदह की इंटेलिजेंस ब्यूरो की जो रिपोर्ट थी वो यहाँ पे एनजीओज की दूसरी साइड भी दिखाती हैं। कुछ काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स जो कि इस पर्टिकुलर रिपोर्ट ने मेंशन किए थे वो ये थे: a significant number of Indian N G Os they Have some donors based in the U S A, in the U K, in the Germany, in the Netherlands and Scandinavian countries, and they have been noticed to be using people-centric issues to create environment which lends itself to stalling development projects. So N G Os कुछ इस तरीके से काम कर रही हैं कि वो भारत की विकास के कई सारे प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे किसी ना किसी तरीके से रोक रही हैं, उनमें किसी ना किसी तरीके से रोकथाम ला रही हैं। और इनफैक्ट इसी रिपोर्ट ने ये भी कहा था कि जो नेगेटिव इम्पैक्ट है on the G D P growth because of these N G Os, ये दो से तीन परसेंट का पड़ रहा है per annum. So obviously a coin has two sides. मैंने जैसा आपको बताया कि एनजीओज अच्छा काम भी कर रही हैं, लेकिन अगर हम आईबी की ये रिपोर्ट को देखें, एंड I think ये आज भी काफ़ी हद तक सही है, कुछ एनजीओज ऐसी हैं जो कि फॉरेन एडेड हैं और गलत कामों में इन्वॉल्व हैं, राइट। सो होता क्या है कि इस केस में सरकार के लिए obviously you can not just ban all the N G Os, क्योंकि अगर आप क्योंकि एनजीओज कुछ ऐसे एरियाज में काम करती हैं जहां पर कभी कभार सरकार काम भी नहीं कर पाती, कुछ ऐसे रिमोट एरियाज में काम करती हैं जहां पर सरकार पहुंच भी नहीं पाती। सो, उस केसेस में we can't just ban the N G Os, लेकिन एट the same time सरकार को इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि they need to come out with a solution जहां पर एक बैलेंसिंग एक्ट करने की आवश्यकता है, सो that वो जो ख़राब एनजीओज हैं उनको यहाँ पे एलिमिनेट कर सकें और जो अच्छी एनजीओज हैं उनको यहाँ पे एनकरेज कर सकें। इसके अलावा आप क्या सोचते हैं प्लीज़ हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। On that note, I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.